जय हिंद बच्चों, आप सभी का मेरी हिंदी की कक्षा में स्वागत है। आज हम हिंदी की कक्षा में हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे, ठीक है? तो सभी व्याकरण की बुक निकालेंगे, व्याकरण की किताब, ठीक है? पेज नंबर है चार। क्या है? शब्द अभ्यास, ठीक है? तो शुरू करते हैं। दिए गए शब्दों की मदद से खाली स्थान भरो। यहाँ पे एक पेड़ बना हुआ है और उस पे उसमें कुछ शब्द दिए हुए हैं, ठीक है? और बाकी खाली स्थान है, इनको आपको भरना है, ठीक है? तो पहला है, सांप डैश में रहता है। कहाँ पे रहता है सांप? बिल में। तो यहाँ पे क्या आएगा? बिल। दूसरा है, मछली डैश में रहती है। कहाँ में रहती है? कहाँ रहती है मछली? पानी में। तो पानी आएगा यहाँ पे। अगला है, बंदर डैश पर रहता है। बंदर कहाँ पे रहता है? अब आप बताइए, बंदर कहाँ रहता है? पेड़ पे रहता है, है ना? तो यहाँ पे आएगा पेड़। अगला है, चिड़िया डैश में रहती है। चिड़िया कहाँ रहती है? घोंसले में। तो यहाँ पे क्या आएगा? घोंसले। लास्ट है, मधुमक्खी डैश में रहती है। कहाँ रहती है? छत्ते में। तो यहाँ पे आप लिखेंगे छत्ता, ठीक है। अब अगले पेज पे आइए, पेज नंबर पाँच। क्या बोला है? जो पेड़ पर नहीं होते उनके नाम नीचे लिखो, जो पेड़ पे रहते हैं उनमें रंग भरो। बच्चों ये आपका होमवर्क है, समझ लीजिए इसमें क्या करना है। एक पेड़ बना हुआ है और पेड़ में कुछ चित्र बने हुए हैं, कुछ चीज़ें बनी हुई है, कुछ फल है, जानवर है, कुछ चीज़ों चीज़ें बनी हुई है, ठीक है। अब इसमें क्या बोला है, जो इनमें से जो चीज़ें पेड़ पे नहीं होते हैं, ठीक है, उनके नाम लिखने हैं। नीचे खाली स्थान दिया हुआ है, बॉक्स दिया हुआ है, इसमें उनके नाम लिखने हैं जो पेड़ पे नहीं होते हैं, ठीक है। और जो पेड़ पे होते हैं, ठीक है, और उसमें क्या करना है, रंग भरना है। तो मैं बता देती हूँ, यहाँ चित्र में आम बना हुआ है, ठीक है, आम पेड़ पे ही होता है, ठीक है, तो इसमें रंग भरेंगे। चिड़िया भी पेड़ पे रहती है, रंग भरेंगे, ठीक है। ये इमली सा बना हुआ है, ये भी पेड़ पे ही उगता है, रंग भरेंगे। सेब पेड़ पे होता है, रंग भरेंगे। और बाकी सारी चीज़ें जो है ये पेड़ पे नहीं होती है, इनका आप नीचे होमवर्क में नाम लिखेंगे, ठीक है। ये आपका होमवर्क है। अगला भी हम कर लेते हैं, पेज नंबर छः।
तो अगले पेज पे देखिए, लेखन अभ्यास। लेखन अभ्यास है, यहाँ पे क्या है, चित्र देखो और शब्द लिखो। यहाँ पे कुछ चित्र बने हुए हैं और उसके नीचे खाली स्थान है। उस खाली स्थान पे आप इनके नाम लिखेंगे, जो चित्र बने हुए हैं इन चीज़ों के नाम लिखेंगे। पहला चित्र देखिए, पहला क्या बना हुआ है, पतंग। तो यहाँ क्या लिखेंगे इसके नीचे, पतंग। दूसरा क्या है, बिस्तर। तो इसके नीचे लिखेंगे बिस्तर। नीचे देखेंगे क्या है, खिड़की है, तो क्या लिखेंगे इसके नीचे, खिड़की। अगला क्या है, घोड़ा, है ना, तो यहाँ पे आप लिखेंगे घोड़ा। अगली लाइन के दूसरी तरफ देखिए, एक डंठल सी है, ये क्या है, ये कमल, ये गुलाब के फूल की डंडी है, जिसे हम कमल कहते हैं, सॉरी कलम कहते हैं, ठीक है। टूटी हुई उसकी डंडी को, लकड़ी को क्या कलम भी कहते हैं, तो इसमें कलम लिखेंगे। अगला बांसुरी है, तो बांसुरी लिखेंगे। और नीचे है एक बूढ़े का चित्र बना हुआ है, तो इसमें लिखेंगे बूढ़ा। आगे सीढ़ी है, तो इसमें लिखेंगे सीढ़ी। उसके नीचे देखिए क्या है, गलत शब्द को काट दो। यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं और इसमें क्या है, गलत शब्द को काटना है। मैंने काट रखा हुआ है, है ना। देखिए एक किया हुआ है चांद, ठीक है, दो चांद लिखे हुए, एक पे क्या है अंक की बिंदु है और एक पे चंद्र बिंदु है, तो चांद में चंद्र बिंदु आता है, ठीक है। इसमें देखिए दो दांत लिखे हुए हैं दो तरीके से, तो इसमें क्या है, पहला वाला कट जाएगा, ठीक है, दूसरा वाला सही है। अगला आँख है, तो आँख में भी क्या है, पहला वाला काट देंगे, दूसरा वाला सही है, चंद्र बिंदु वाला, ओके। नेक्स्ट है अंगूर, अंगूर पहला कट जाएगा, दूसरा वाला राइट है, ठीक है। उसके नीचे है चित्र देखो और सही शब्द पर गोला लगाओ। इसमें गोला लगाना है, जो शब्द सही है उस पर गोला लगाना है। देखिए एक है गाड़ी और दूसरी लिखी हुई है गाड़ी, तो गाड़ी होती है, तो दूसरे वाले पे क्या करेंगे, गोला लगाएंगे, क्योंकि सही शब्द पे गोला लगाना है। अब कढ़ाई के नीचे देखिए क्या होता है, कढ़ाई ही होता है, ना कि कढ़ाई, तो पहले वाले शब्द पे गोला लगाएंगे। एक बच्चा पढ़ रहा है तो क्या होगा, पढ़ना या पढ़ना, पढ़ना, ठीक है, ढ ढ आता है, ड़ नहीं आता, तो पहले वाले पे गोला लगाएंगे, ठीक है बच्चों। अगला है पेज नंबर सेवन, इसमें भी है चित्र देखो और शब्द लिखो।
पहले वाले कॉलम में पहला बना हुआ चित्र बिल्ली बिल्ली का चित्र है, बिल्ली लिखेंगे। उसके नीचे ढक्कन बना हुआ है तो ढक्कन लिखेंगे, ठीक है। और उसके नीचे क्या है, लड्डू बना हुआ है तो उसमें क्या लिखेंगे, लड्डू। दूसरे कॉलम में आते हैं, मगरमच्छ बना हुआ है है ना, मगरमच्छ का चित्र है तो यहाँ लिखेंगे मगरमच्छ, ठीक है, मगरमच्छ। उसके नीचे क्या है, स्कूल बना हुआ है, स्कूल की बिल्डिंग है, विद्यालय है तो इसमें लिखेंगे विद्यालय। उसके नीचे क्या है, एक चिट्ठी है, ठीक है ना, पत्र है तो इसमें लिखेंगे पत्र। तीसरे वाले कॉलम में है, पहला वाला चित्र बादल तो बादल लिखा। उसके नीचे क्या है, रुपया, पैसा तो उसके नीचे क्या लिखेंगे, पैसा। उसके नीचे क्या है, रुमाल का चित्र है तो क्या लिखेंगे, रुमाल। अब फिर से आ जाते हैं, गलत गलत शब्द को काट दो और सही गलत शब्द को काट देना है। पुस्तक, पुस्तक में आधा स आता है, ना कि पूरा स, ठीक है, तो इसलिए पुस्तक बिल्कुल आधा स वाला सही है, दूसरा वाला गलत है, काट देंगे हम। अगला वाला है पत्थर और दूसरा लिखा है पत्थर, तो पत्थर में भी आधा त आता है, ना कि पूरा त, तो इसलिए पूरा त वाला पत्थर जो लिखा है ना उसे काट देंगे। अगला है शुरू, ठीक है, तो शुरू, शुरू में ये वाला बिल्कुल करेक्ट है तो दूसरा वाला हम काट देंगे, ठीक है। अगला है रूठना, ठीक है ना, और ये है रूठना, तो इसमें भी हम ये गलत वाला काट देंगे। मैंने किया हुआ है, आपको ऐसे ही करना है। अगला है चित्र देखो और सही शब्द पर गोला लगाओ, ठीक है। पहला चित्र है मक्खी का, है ना, तो इसमें क्या लिखा हुआ है पहले, मक्खी, मक्खी नहीं होता है, मक्खी में आधा क आता है ना कि ख, तो दूसरा वाला बिल्कुल सही है, उस पर गोला लगाएंगे। अब पत्ता है ना, पता मतलब एड्रेस हो जाता है, पता मतलब पत्ता, तो पत्ता में आधा त भी आता है, यानी दूसरे वाले पे गोला लगेंगे, ठीक है। अगला है बस्ता, बस्ता में आधा सा आता है ना कि पूरा सा, तो इसलिए पहला वाला गोला लगेगा, ठीक है बच्चों। तो आज हम यहीं तक करेंगे और इसको ध्यान से करेंगे आप देख के, ठीक है, सुंदर सुंदर करेंगे। जय हिंद बच्चों।